दोस्तो जैसे कि आपसे भी जानते हैं कि शारुखान की फिलम जवान साथ सितंबर को सिनमा गरों में रिलीज हुई थी और इस फिलम ने रिलीज के साथ ही बॉक्स ओफिस पर ताबड़ तोड़ कमाई करना शुरू कर दिया है दोस्तो आपको बता दिक फिलम ने अपने ओपनिंग डे पर 75 करोड़ रुपे की कमाई की है इसी के साथ ही फिलम ने दोस्तो आपको बता दे कि 300 करोड़ रुपे का भी आंकड़ा पार कर लिया है और ऐसा भी माना जा रहा है कि ये फिलम आने वाले समय में कई सु बड़े रिकोर्ट कायम करेगी और कई बड़ी फिल्मों के रिकोर्ट भी तोड़ देगी दोस्तो पहले तो आपको ये बता देगी शारु खान ने अपनी फिलम पठान का रिकोर्ट पहले दिन तोड़ दिया था पठान ने 56 करोड़ रुपे की कमाई की थी वहीं जवान ने 75 करोड़ रुपे की कमाई की है अपने ओपने इंडे पर और ऐसा माना जा रहा है ये फिलम दस दिनके भीदरी कई बड़ी फिलमों के रिकोर्ट तोड़ देगी ऐसे में दोस्तो आपको बता देगी वोलिवुड के कई शूप पस्टारों का भी ऐसा मानना है कि शारु खान की ये फिलम कई बड़े रिकोर्ट तोड़ देगी इसी कड़ी में दोस्तों आपको बता देगी सन्नी देवल ने भी अपना रियाक्शन दिया है दोस्तों आपको बता देगी सन्नी देवल ने इस फिलम को देखा है और सनी देवल ने इस फिलम की जम कर तारीश भी की है सनी देवल ने कहा फिलम बहुत ही अच्छी है और इस फिलम में शारू खान का डबल रोल मुझे काफी अच्छा लगा और इस फिलम में शारू खान का एक्शन देख कर मज़ा आ गया इसके लावा दोस्तों आपको बता दे कि सनी देवल ने शारू खान को फोन करके बधाई भी दी है इसके लावा दोस्तों आपको बता दे कि आपको पता हुगा कि कुछ दिन पहले गदर टू की सकसेस पार्टी रखी थी और इस पार्टी में शारु खानों सन्नी देवल ने जम कर मस्ती भी की थे और गरम जोशी के साथ हाथ भी मिलाया था और गरम जोशी शेक गले मिले और अब इसी भी सन्नी देवल ने भी उनकी फिलम जवान की जम कर तारीफ की है इसी के साथ दोस्त आपको यह भी बता देगी सन्नी देवल की फिलम गदर टू अभी भी सिनिमा गरों मेरे लगी हुई है और फिलम जवान का मुकाबला कर रही है भले ही इस फिलम के कमाई धीरे हुई हो लेकिन अभी भी लोग इस फिलम को जम कर पसंद भी कर रहे है और इसी के साथ लोग जवान को भी काफी ज़्यादा पसंद कर रहे है फिलाल दोस्तों आपको सन्नी देवल के इस दियाक्शन पर क्या कहना है कमेंट से चनल बता रहा ना भूले बॉलीवोड की खबरों से जुड़े रहने कली हमारे चान से जुड़े रहे है